जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे मैलानी वाया शाहजहांपुर फर्रुखाबाद ब्रिटिश काल में बनी नैरो गेज रेल लाइन के बारे में। तो आप लोग आज के इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा आज की इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि आज की इस वीडियो की जो जानकारी है वो सब लोगों के पास पहुंच सके। साथ में ही दोस्तों, हमारे YouTube channel RF RAHULvlogs को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आप सभी को indianrailways से जुड़ी और अच्छे-अच्छे व्लॉग्स मिलते रहेंगे। साथ में दोस्तों बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आप सभी को आने वाली हर वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो बिना देरी किए हुए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को मालूम होगा, मैलानी वाया शाहजहांपुर फर्रुखाबाद के बीच में ब्रिटिश काल के ज़माने में नैरो गेज की जो रेल लाइन है वो दोस्तों पटरी पर दौड़ा करती थी और फिर उसको दोस्तों बंद कर दिया गया। अब कुछ अवशेष जो हैं रेल लाइन के वो बचे हुए हैं। दोस्तों, अब आते हैं मेन मुद्दे पे। जैसा कि आप सभी लोगों को मालूम होगा, जो शाहजहांपुर के सांसद जी हैं मिथिलेश कुमार, वो मैलानी वाया शाहजहांपुर फर्रुखाबाद रेल लाइन को दोबारा जोड़ने के लिए रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव जी को लेटर भी दे चुके हैं और उनसे मुलाकात करके कहा भी है कि जो मैलानी वाया शाहजहांपुर फर्रुखाबाद ब्रिटिश काल में रेल लाइन चला करती थी, उस रेल लाइन पर अब बड़ी रेल लाइन बनानी चाहिए, जिससे कि दोस्तों जो फर्रुखाबाद, शाहजहांपुर या lakhimpur ज़िले का मैलानी हो गया, इस क्षेत्र के जो लोग हैं उनको आने वाले समय में बड़ी रेल लाइन का जो लाभ है वो मिल सके और व्यापार में बढ़ोतरी भी हो सके। दोस्तों, अगर मैलानी वाया शाहजहांपुर फर्रुखाबाद के बीच में नई रेल लाइन बन जाती है तो काफ़ी सारे विकास के जो अवसर हैं वो लोगों को मिलने लगेंगे। इस पर दोस्तों मालगाड़ियाँ भी चलाई जा सकती हैं। दोस्तों, mailanifarrukhabadrailline को बड़ी लाइन में तब्दील करने के लिए कई सारे नेताओं ने भी काफ़ी प्रयास किया, मगर अभी तक इस रेल लाइन पर कुछ न हो सका। फिर भी दोस्तों जो शाहजहांपुर के सांसद जी हैं मिथिलेश कुमार, वो काफ़ी प्रयास कर रहे हैं। उन्होंने रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव जी को कई बार लेटर भी दिया है और साथ में उन्होंने mailanifarrukhabadrailline को लेकर के सांसद में भी उठ-, मुद्दा उठाया है, मगर अभी तक रेल लाइन को लेकर के कुछ भी नहीं हो पाया। दोस्तों, हम लोग भी काफ़ी प्रयास कर रहे हैं और आप लोग भी काफ़ी प्रयास करिए, जिससे कि दोस्तों मैलानी से फर्रुखाबाद के बीच में जो ब्रिटिश काल में रेल लाइन थी अब वो बड़ी लाइन में हो, जिससे कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिल सके। दोस्तों, प्रिंट मीडिया के माध्यम से mailanifarrukhabadarilline को लेकर के कई सारी खबरें निकल के आई हैं। वो खबरें मैं आप सभी को दोस्तों बता दूं।
मैलानी फर्रूखाबाद रेल लाइन पर कई बार दोस्तों बड़ी लाइन को बनाने के लिए सर्वे भी किया जा चुका है और दोस्तों इस पर कितने स्टेशन बनेंगे उसके लिए भी सर्वे किया जा चुका है, मगर अभी तक इस पर यह नहीं पता चल पाया है कि मैलानी फर्रूखाबाद रेल लाइन को बड़ी लाइन बनाया जाएगा या नहीं बनाया जाएगा। सिर्फ दोस्तों शाहजहांपुर के सांसद जी ही मैलानी फर्रूखाबाद रेल लाइन को लेकर के काफ़ी प्रयास कर रहे हैं। उन्होंने कई बार संसद में भी मुद्दा उठाया है, मगर अभी तक मैलानी फर्रूखाबाद रेल लाइन को लेकर के रेलवे की तरफ से कोई भी अपडेट जारी नहीं हुआ है। दोस्तों शाहजहांपुर के सांसद अकेले ही प्रयास कर रहे हैं। अगर इनके साथ साथ lakhimpur ज़िले के गृह राज्य मंत्री प्रयास करें और इनके साथ साथ दोस्तों फर्रुखाबाद के सांसद प्रयास करें तो हो सकता है दोस्तों आने वाले फरवरी 2024 के बजट में मैलानी फर्रूखाबाद रेल लाइन को हरी झंडी मिल जाए। दोस्तों आप लोग भी ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास करिए, रेल मंत्री जी को लेटर लिखिए और साथ में दोस्तों ट्वीट भी ज़्यादा से ज़्यादा करिए। हम लोग भी अपनी तरफ से पूरा प्रयास कर रहे हैं कि मैलानी फर्रूखाबाद रेल लाइन दोबारा बने और ज़्यादा से ज़्यादा आज की इस वीडियो को सभी लोगों के पास शेयर कीजिए ताकि दोस्तों आने वाले फरवरी 2024 के बजट में मैलानी फर्रूखाबाद रेल लाइन को हरी झंडी मिल सके। दोस्तों अब आप सभी को मैं बता दूं, मैलानी से फर्रुखाबाद के बीच में ब्रिटिश काल के ज़माने में नैरो गेज की जो ट्रेन है वो चला करती थी, फिर दोस्तों उसको बंद कर दिया गया। अब दोस्तों मैलानी फर्रूखाबाद के बीच में कुछ नैरो गेज के अवशेष बचे हुए हैं और दोस्तों प्रिंट मीडिया के माध्यम से आज एक मैलानी फर्रूखाबाद रेल लाइन को लेकर के न्यूज़ भी निकल के आई थी, जिसकी कटिंग मैंने वीडियो के लास्ट में लगा दी है। आप लोग उसको वीडियो को रोक करके पढ़ सकते हैं। दोस्तों आप लोग भी प्रयास कीजिए, हम लोग भी प्रयास कर रहे हैं। अगर गृह राज्य मंत्री प्रयास करें और इनके साथ साथ दोस्तों फर्रुखाबाद के सांसद जी प्रयास करें तो दोस्तों मैलानी फर्रूखाबाद रेल लाइन बन सकती है। ये मेरा अपना एक अनुमान है। आप लोगों की क्या राय है दोस्तों, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोगों को मालूम होगा, मैलानी से शाहगढ़ के बीच में जो ट्रेनें हैं वो चल रही हैं और शाहगढ़ से पीलीभीत के बीच में आमान परिवर्तन का कार्य तेज़ी से किया जा रहा है। उम्मीद जताई जा रही है फरवरी के लास्ट सप्ताह में मैलानी से आगे जो शाहगढ़ पीलीभीत सेक्शन है इस पर सीआरएस स्पीड ट्रायल करवा लिया जाएगा। तो देखते हैं क्या फरवरी 2024 के लास्ट में पीलीभीत शाहगढ़ के बीच सीआरएस हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। जैसा जो कुछ भी होगा उसकी अपडेट हम आप सभी को ज़रूर देंगे। दोस्तों मैलानी से बहराइच के बीच में पैसेंजर ट्रेनें चल ही रही हैं और आप सभी लोगों को मालूम होगा बहराइच से दोस्तों नानपारा होते हुए नेपालगंज रोड तक बड़ी लाइन का काम होना है। इसका जो बजट है दोस्तों वो भी जारी हो चुका है। कभी भी ब्लॉक लिया जा सकता है बहराइच नानपारा नेपालगंज रूट पे। जब भी दोस्तों इसकी जानकारी हमारे पास आएगी तो आप सभी को अपडेट ज़रूर देंगे। और आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग मैलानी वाया शाहजहांपुर फर्रुखाबाद रेल लाइन पर सफ़र करना चाहते हैं तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।